Hello children, grade six Hindi, मुझसे कुछ मत छिपाना। मुझसे कुछ मत छिपाना पाठ एक पत्र पर आधारित है। पत्र है अनौपचारिक पत्र, जिसमें पिता रतन टाटा अपने पुत्र जहांगीर को एक पत्र लिखते हैं। इस पत्र के माध्यम से वे अपने बेटे जहांगीर में सकारात्मक सोच की अभिवृद्धि करना चाहते हैं। तो आइए देखें कि इस पत्र में क्या है। एक समय था जब उच्च शिक्षा के लिए भारतीय युवकों को विदेश जाना होता था। मतलब भारत के जो युवक होते थे, अगर उन्हें उच्च शिक्षा प्राप्त करनी होती थी तो उन्हें विदेश में रहकर अपनी उच्च शिक्षा को पूरी करनी पड़ती थी, क्योंकि भारत में तब उच्च शिक्षा के संस्थान बहुत ही कम थे। तो इसलिए जो युवक उच्च शिक्षा के लिए विदेशों में रहते थे, वे वहाँ के युवकों की मानसिक स्थिति से हमारे युवकों की मानसिक स्थिति कुछ अलग होती थी और विदेशों में भारतीय युवकों को विषम परिस्थितियों से होकर गुजरना पड़ता था। क्यों? क्योंकि हमारी मानसिक स्थिति और विदेशों के, विदेशों में रहने वाले लोगों की मानसिक स्थिति में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। तो ये जो पत्र था, ये जहांगीर अर्थात जे RD Tata को उनके पिता रतन टाटा ने लिखा था। जब जहांगीर ने अपने माता-पिता को पत्र लिखा और उसमें अपने कुशल समाचार देने के साथ-साथ उन्होंने अपने सहपाठियों के बारे में भी अपने विचार लिखे, जिसमें उन्होंने अपने सहपाठियों के बारे में यह कहकर बताया कि वे लापरवाह और झूठे हैं। पत्र में अपने पुत्र द्वारा लिखे गए इस समाचार को पढ़कर रतन टाटा थोड़े चिंतित हुए। क्यों? क्योंकि वे डर रहे थे कि उनके बेटे सकारात्मक सोच से हटकर नकारात्मक सोच की तरफ जा रहे हैं। इसलिए उन्होंने अपने बेटे को एक पत्र लिखा और उनके भाविक जीवन के लिए उन्हें अनूठी सीख दी। इस पाठ के माध्यम से रतन टाटा ने छात्रों में, खासकर युवा छात्रों में सकारात्मक सोच के पहलू पर ज़्यादा ध्यान देने की बात कही और उन्होंने यह बताया कि किस तरह सकारात्मक सोच से हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं।
तो ये पत्र जो है बम्बई में 4 नवंबर 1921 को लिखा गया। किसने लिखा था? पिता रतन टाटा ने। प्रिय जहांगीर, मैं इंग्लैंड से तुम्हारा पत्र पहला पत्र पाकर बेहद खुश हुआ। मुझे आशा है कि तुम्हें यह बात याद होगी कि ये तुम्हारे छात्र जीवन के आखिरी बारह महीने हैं और तुम इस अवसर का पूरी तरह लाभ उठाओगे। तो पिता यह लिख रहे हैं कि जब तुमने मुझे इंग्लैंड से तुम्हारा तुम्हारा पत्र मिला तो उस पत्र को पढ़कर मुझे बहुत ही खुशी हुई। और मैं तुम्हें ये बात याद दिलाना चाहता हूँ कि ये तुम्हारे छात्र जीवन के मतलब तुम्हारे स्टूडेंट लाइफ के ये आखिरी बारह महीने, आखिरी बारह महीने मतलब एक साल बचे हैं तुम्हारे, बस। और मैं यह चाहता हूँ कि तुम ये बारह महीनों का पूरी तरह से लाभ उठाओगे। मतलब छात्र जीवन में तुम जो कुछ भी सीख सकते हो, वो सारी चीज़ें तुम अच्छे से सीखोगे। और ये सारी चीज़ें कैसे सीख सकते हैं? खेल कूद के माध्यम से। खेल कूद के माध्यम से तुम्हें अंग्रेज़ लड़कों के चरित्र के हर पहलू की जानकारी मिल जाएगी, पर तुम्हें उनके साथ खुले दिल से मिलना जुलना चाहिए और उनके प्रति पूर्वाग्रही नहीं होना चाहिए। तो पिता यह चाहते हैं कि उनके बेटे जहांगीर अपने साथियों के साथ, अपने क्लासमेट्स के बारे में जो है कभी कोई गलत धारणा ना बनाए और किसी को बिना समझे, बिना जाने बगैर उनके बारे में हमें कभी भी पूर्वाग्रही नहीं होना चाहिए। पूर्वाग्रही होना मतलब किसी के बारे में जाने समझे बगैर उनके बारे में अपने मन में एक धारणा बना लेना कि ये ठीक है, ये गलत है। इस तरह की कोई भी धारणा किसी को बिना समझे बगैर, किसी को जाने जाने पहचाने बगैर किसी के प्रति हमें पूर्वाग्रही नहीं होना चाहिए। तो ये पिता जहां, पिता अपने पुत्र जहांगीर से चाहते थे। और वे यह भी कह रहे हैं कि मुझे यह जानकर बेहद दुख हुआ कि तुम्हें स्कूल में गए एक सप्ताह भी नहीं हुआ था कि तुमने सभी लड़कों का आकलन पूरी तरह झूठे और लापरवाह कहकर किया था। तो पिता इस बात से परेशान हैं कि उनके पुत्र ने अभी अपने नए स्कूल में दाखिला लिए पूरे एक हफ्ते भी नहीं बिताए थे कि उन्होंने अपने साथियों का आकलन पूरी तरह झूठे और लापरवाह कहकर किया था। अर्थात जहांगीर ने अपने पिता को जब पत्र लिखा था तब उस पत्र में उन्होंने यह बोला था कि उनके जो साथी हैं, जो उनके नए साथी हैं, वे लापरवाह हैं और झूठे भी हैं।
उन्होंने ऐसा क्यों कहा होगा? क्योंकि वे उन लोगों से ज़्यादा मिले जुले तो नहीं, लेकिन थोड़े से इंटरेक्शन के साथ ही उनको लगा कि नहीं, ये लोग तो झूठ बोल रहे हैं, ये लोग लापरवाह है। क्यों? ऐसा क्यों कहा उन्होंने? क्योंकि भारतीय युवाओं की मानसिकता और विदेशी युवाओं की मानसिकता में बहुत ही ज़्यादा अंतर होता है। तो इसलिए जहांगीर थोड़े से परेशान हो गए और उन्होंने अपने साथियों के बारे में पूरी तरह झूठे और लापरवाह कहकर अपने पिता के पत्र में उन्होंने इस बात को दर्शाया। यदि तो पिता कहते हैं, यदि तुम लोगों के बारे में विचार इतनी जल्दी कायम करती हो तो जब तुम इस दुनिया में वयस्क के रूप में प्रवेश करोगे तो निश्चित रूप से असफल रहोगे। तो पिता किस बात से व्यथित हैं? पिता इस बात से परेशान हैं कि उनके पुत्र अपने साथियों के बारे में पूरी तरह बिना जाने बगैर ही उनका आकलन जो है गलत तरीके से करने लगे हैं। और यदि इसी तरह हम किसी के बारे में अपने विचार इतने जल्दी से कायम करने लगे तो जब हम इस दुनिया में वयस्क के रूप में प्रवेश करेंगे तब हमें सफलता नहीं मिल सकती, क्योंकि किसी भी व्यक्ति का सही आकलन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस बात को लेकर पिता बहुत परेशान थे, इसलिए वह अपने पुत्र को कुछ सीख या नसीहतें दे रहे थे। पिता ये समझा रहे हैं कि किसी भी चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक होता है सकारात्मक पहलू और दूसरा नकारात्मक पहलू। सकारात्मक का अर्थ होता है पॉजिटिव, नकारात्मक नेगेटिव। तो पॉजिटिव एटीट्यूड और नेगेटिव एटीट्यूड। तो किसी भी चीज़ के दो पहलू होते हैं और ऐसा लगता है कि जहांगीर सकारात्मक पहलू को देखना ही नहीं चाहते, मतलब वे थोड़े जो है परेशान से हैं शायद, इसलिए किसी के भी बारे में अच्छी धारणा बनाना ही नहीं चाहते। इसलिए पिता के रूप में मैं तुम्हें यह सुझाव देता हूँ कि तुम उनके बारे में पूर्वाग्रही होने की बजाय उनसे मित्रता करने की कोशिश करो। मैं तुम्हें भरोसा दिलाता हूँ कि उनमें से कुछ को तुम बिल्कुल अलग ही पाओगे। तो पिता यह समझाना चाहते हैं कि सबसे पहले तुम अपने दोस्तों के बारे में गलत धारणा मत बनाओ, ओके? उनके बारे में पूर्वाग्रही होने के बजाय सबसे पहले उनसे मित्रता करने की कोशिश करो। और ये मेरा यकीन है कि उनमें से जब तुम उनके साथ दोस्ती करने की कोशिश करोगे तो उनमें से बहुत को तुम बिल्कुल अलग तरीका, अलग तरह का ही पाओगे। मतलब जिस तरह की तुम्हारी उनके प्रति धारणा थी वह पूरी तरह बदल जाएगी।
और यदि तुम मेरे सुझाव का पालन करोगे तो मुझे बेहद खुशी होगी। ठीक है? और सबसे पहली बात उन्होंने क्या बताई कि खुलकर खेल कूद में भाग लो। किसी भी तरह का खेल कूद हो, खेल कूद में खुलकर भाग लो और हर किसी के कप्तान बन जाओ, क्योंकि खेल कूद एक ऐसा जरिया है जहाँ पर तुम किसी के भी बारे में खुलकर पता लगा सकते हो। जो काम तुम अपने क्लासरूम में बैठकर नहीं कर सकते, वह काम तुम खेल कूद के मैदान में कर सकते हो। खेल तुम्हारा प्लेग्राउंड एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर तुम्हारे अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ बढ़ती हैं, जहाँ पर तुम लोगों के बारे में सही धार, सही अपनी धारणा बना सकते हो। खेल कूद में भाग लोगे, हर किसी के कप्तान बनोगे तो तब तुम्हें पता चलेगा कि कौन किस तरह का इंसान है। और मुझे खुशी है कि तुमने तैराकी में भाग लिया, बॉक्सिंग का बॉक्सिंग का भी अभ्यास किया और हाँ, अपनी लंबी और खूबसूरत नाक मत तोड़वाना। तो यहाँ पर रतन टाटा जहांगीर की खूबसूरत नाक की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि तुम बॉक्सिंग तो कर रहे हो, लेकिन अपनी नाक का ज़रूर ध्यान रखना। और लगता है कि फुटबॉल तुम्हारे लिए ठीक नहीं रहेगा। तो पिता कुछ खेलों के बारे में अपने बेटे के साथ जो है चर्चा कर रहे हैं, कुछ खेलों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। अब वे जो हैं जहांगीर की पढ़ाई के बारे में बात कर रहे हैं। तुम्हें गणित के साथ साथ रसायन शास्त्र पर भी ध्यान देना चाहिए। रसायन शास्त्र मतलब केमिस्ट्री। तुम्हें पढ़ाई के साथ साथ रसायन शास्त्र पर पूरा ध्यान देना चाहिए और तुम्हें फ्रेंच सीखने का जो तुम्हारा ख्याल है उसे छोड़ दे, मतलब जो तुमने छोड़ दिया है वो बहुत अच्छा किया है, क्योंकि जहांगीर फ्रेंच सीखना चाहते थे लेकिन पिता नहीं चाहते थे कि जहांगीर फ्रेंच सीखे। क्यों? क्योंकि इंग्लिश और फ्रेंच बहुत ही दो अलग-अलग तरह की भाषाएं हैं। और क्या कह रहे हैं पिता? मुझे हर हफ्ते पत्र के माध्यम से अपनी हर बात लिखना। पिता चाहते हैं कि पुत्र इतनी दूर होते हुए भी अपनी हर बात को वे उनके साथ साझा करे, वे अपनी हर बात को अपने पिता के साथ बांटे। मुझसे कुछ मत छिपाना। तो हमारा जो शीर्षक है वो यहीं से लिया गया है। पिता यह चाहते हैं कि उनका पुत्र उनसे कुछ भी ना छिपाए, क्योंकि पिता सिर्फ प्यार करने वाले पिता ही नहीं, उनके सबसे अच्छे मित्र भी हैं। तो रतन टाटा अपने आप को जहांगीर के सबसे अच्छे मित्र मानते हैं।
क्यों? क्योंकि वे चाहते हैं कि अगर कभी जहांगीर से कुछ गलती हो भी जाए तो वह अपने पिता को मित्र समझकर अपनी हर बात को उनके साथ बांटे, उनके साथ साझा करे, जिससे पिता अपने पुत्र का सही मार्गदर्शन कर सके। कहीं अगर उनसे कुछ गलती हो जाती है तो पिता उसके बारे में सोच विचार सोच विचार कर अपने पुत्र का सही मार्गदर्शन कर सके। तो यदि तुमसे कभी कोई गलती हो जाए तो तुम मुझे बता देना। अंत में विदा प्यारे बेटे, मेरा प्यार स्वीकार करना, सभी के प्रति अच्छे और विनम्र बने रहना। पिता अपने पुत्र को यहाँ कुछ सीख दे रहे हैं। वे कह रहे हैं कि सभी के साथ हमेशा तुम्हारा व्यवहार बहुत अच्छा रहे और तुम हमेशा विनम्र बने रहो, क्योंकि जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए विनम्रतापूर्ण व्यवहार बहुत ही ज़रूरी होता है। अंत में तुम्हारे पापा रतन टाटा। ठीक है, आइए देखिए जहांगीर रतन टाटा जी का जीवन परिचय। जहांगीर रतन टाटा जी का जन्म सन 1904 में पेरिस में हुआ। इनके पिता थे दादा भाई पारसी और माता श्रीमती सुजानी फ्रांसीसी थी। जहांगीर ने 12 वर्ष की अवस्था तक अधिकांश स्कूली पढ़ाई पेरिस में ही की थी। इसके बाद तीन वर्ष मुंबई और योकोहामा में रहे, फिर एक वर्ष के लिए वे इंग्लैंड गए। डेढ़ वर्ष का समय फ्रांस में व्यतीत किया और 22 वर्ष की उम्र में भारत आ गए और जीवन पर्यंत यहीं रहे। तो यह था जहांगीर रतन दादा भाई टाटा का जीवन परिचय। Thank you.